नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Parmanuveer पर। तो npcil के एग्जाम्स के लिए अपनी mathematics की selection series चल रही थी, उसके कुछ टॉपिक्स के वीडियो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करा दिए। तो जो भी भाई लोग मेरे साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उन वीडियो को जाके देखिए। उन वीडियो में मैंने अच्छे से कंसेप्ट में समझाया है और वो क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए हैं जो npcil में पूछे जाते हैं। तो npcil के mathematics की selection series में आज हम पढ़ेंगे सिंपल इंटरेस्ट यानी सरल ब्याज, और बिल्कुल ही सिंपल और सरल तरीके से, है ना। और आज मैं आपको वो भी बताऊंगा कि आप यहाँ सिंपल इंटरेस्ट में गलती कहाँ करते हो एग्जाम्स में। और इसके अलावा मैं बेसिक से स्टार्ट करूँगा और npcil में पूछे जाने वाले क्वेश्चन तक के लेवल को आप मैं इसमें टॉपिक में लेके जाऊँगा। तो देखिए स्टार्ट करते हैं हम सरल ब्याज यानी सिंपल इंटरेस्ट। तो देखिए सिंपल इंटरेस्ट होता क्या है, तो परसेंटेज वाला वीडियो पहले नहीं देखा है तो परसेंटेज वाला वीडियो पहले देख कर आइए, क्योंकि परसेंटेज वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो यहाँ पर आपको ज़्यादा समझ में आने वाला नहीं है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, है ना। मान लीजिए कि आपने आपके फ्रेंड से मांगे पाँच हज़ार रुपये, आपको पाँच हज़ार रुपये की ज़रूरत थी और आपके फ्रेंड से मांगे आपने पाँच हज़ार रुपये। कितने मांगे? पाँच हज़ार रुपये। ठीक है, भाई आपके फ्रेंड्स ने कहा कि तुम्हें कितने समय के लिए चाहिए। आपके फ्रेंड ने क्या कहा कि पाँच हज़ार रुपये ले तो रहा है तू, लेकिन कितने समय में मुझे वापस देगा। तो आपने बोला कि भाई दो साल में मैं तुझे वापस कर दूँगा, पाँच हज़ार रुपये दो साल में मैं तुझे वापस कर दूँगा। तो फ्रेंड ने बोला कि भाई ठीक है, पाँच हज़ार रुपये तू ले ले, दो साल में मुझे वापस करने पड़ेंगे, लेकिन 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 तुझे हर साल इन रुपयों पर, दो साल के लिए तू ले रहा है तो दो साल में कितने, कितनी बार, देख एक साल आपका ये हो गया, यहाँ से शुरू किया, एक साल ये हो गया, दूसरा साल ये हो गया। उसने बोला कि भाई आ, जो मैं तेरे से इन रुपयों का दो परसेंट, मान लीजिए दो परसेंट, दो परसेंट हर साल मैं लूँगा, एडवांस एक्स्ट्रा लूँगा हर साल में, दो साल के लिए तू ले रहा है, हर साल मैं क्या करूँगा तेरे से दो परसेंट इनका मतलब इसका एक्स्ट्रा रुपया लूँगा। तो आपने क्या बोला भाई ठीक है ले लेना, दो परसेंट ही लेगा ना तू, हर साल लेगा, ले लेना, ठीक है। तो आप उसको दो साल के बाद कितने रुपए दोगे? तो पाँच हज़ार रुपये तो आपको देने ही हैं, जैसे दो साल कंप्लीट हो गए पाँच हज़ार तो आपको देने ही हैं, क्योंकि आपने दो साल के लिए रुपए लिए उससे, है ना। लेकिन वो बोल रहा है कि दो परसेंट में इसका दो परसेंट हर साल तेरे से लूँगा, तो यहाँ से शुरू किया एक साल हुआ तो इसका दो परसेंट निकालूंगा तो कितना आएगा? तो परसेंट निकालना मैंने बताया था कैसे निकालते हैं परसेंट, दो परसेंट है यानी दो बटा सौ कर लो, ठीक है। परसेंट को हटा के बटा में सौ लगा दो, दो जीरो से दो जीरो कट गई, कितने हो गए, सौ रुपये हो गए, ठीक है। तो जैसे एक साल कंप्लीट हुआ, उसने बोला था कि भाई हर साल में दो परसेंट इसका एक्स्ट्रा लूँगा तेरे से, तो जैसे ही, अ, दो, अ, एक साल कंप्लीट हुआ, सौ रुपये आपके एक्स्ट्रा जुड़ गए, यानी कि सौ रुपये आपको एक साल के एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। एक साल हो गया, लेकिन दूसरा साल हुआ तो वापस से एक साल हो गया, यहाँ से यहाँ तक वापस एक साल हो गया, तो उसने बोला था कि भाई दो परसेंट मैं हर साल तेरे से एक्स्ट्रा लूँगा इसके, तो इस साल भी एक्स्ट्रा लेगा, ठीक है। एक्स्ट्रा लेगा तो कितने लेगा, दो परसेंट यानी सौ रुपये एक्स्ट्रा लेगा। अब पाँच हज़ार रुपये तो आपको उसको देने ही है, लेकिन ये सौ रुपये और ये सौ रुपये भी आपको उसको देने पड़ेंगे। तो टोटल आप कितने दोगे उसके, कितने दोगे टोटल, बावन सौ रुपये, है ना, बावन सौ रुपये दोगे, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर हमने तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला पढ़ा था, सिंपल ब्याज का फॉर्मूला पढ़ा था, क्या होता है, मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ। तो आप बोलोगे सर हम तो डायरेक्ट निकाले, ऐसे क्यों करेंगे हम, कंसेप्ट क्यों समझे, हम तो डायरेक्ट निकालेंगे। तो लो डायरेक्ट निकाल लो, पाँच हज़ार रखा, दो पर दो, दो रखा, दो परसेंट की ब्याज दर है तो समय दो साल का दिया है, दो साल देखा, हंड्रेड रखा, काटा, ये कितना हो गया चार, और चार हो गया, और ये कितना हो गया आपके चार पंजे बीस यानी दो सौ रुपये, दो सौ रुपये आपके सरल ब्याज हो गया। और पाँच हज़ार रुपये जो पहले राशि थी मूलधन, आपको क्या करना है, मिश्र धन निकालना है, तो पाँच हज़ार इसमें जोड़ दिया तो बावन सौ रुपये हो गया है ना, क्योंकि पाँच हज़ार तो आपने लिया ही है ना, वो तो आपको देना ही है, ब्याज बना तो बावन सौ रुपये। लेकिन ठीक है, तुम इस प्रकार से भी कर सकते हो, लेकिन, लेकिन अगर वो बोल देता, आपका दोस्त बोल देता कि भाई हर साल नहीं, कि भाई हर साल नहीं, मैं तो हर छः महीने पे आप तेरे से दो परसेंट इसका लूँगा एक्स्ट्रा, कि साल में नहीं मैं तो छः महीने में लूँगा, ठीक है। मान लीजिए वो बोलता कि दो साल के लिए तू रुपये ले रहा है मेरे से दो परसेंट की ब्याज की दर से। पहले तो मैं क्या कर रहा था, वो क्या कर रहा था पहले तो कि जैसे एक साल होता उसका दो एक्स, दो परसेंट एक्स्ट्रा ले रहा था। अब वो बोल दे कि मैं, मैं तो छः महीने पर लूँगा, तो यहाँ से देखिए मान लीजिए यहाँ छः महीने हो रहे हैं ना, और यहाँ, यहाँ छः महीने यानी आधा साल, और यहाँ क्या हो रहा है एक साल पूरा है, और यहाँ पर कितना हो रहा है डेढ़ साल हो रहा है ना, और यहाँ पर दो साल हो रहा है। तो पहले तो वो एक साल के जैसे एक साल कंप्लीट होता दो परसेंट एक्स्ट्रा रुपये जोड़ लेता। अब वो बोल रहा है कि मैं आ, हर छः महीने पे दो परसेंट एक्स्ट्रा लूँगा, तो यहाँ से यहाँ देख लीजिए छः महीने पूरे हुए, दो परसेंट एक्स्ट्रा ले लिया, छः महीने जैसे ही पूरे हुए। उसके बाद छः महीने से एक साल तक छः महीने पूरे हुए, दो परसेंट एक्स्ट्रा ले लिया, है ना।
और एक साल से डेढ़ साल हुआ, छः महीने कंप्लीट हुए, सौ रुपये एक्स्ट्रा ले लिया, दो परसेंट इसका। और जैसे दो साल हुए, सौ रुपये एक्स्ट्रा ले लिया। तो ये कितने हो गए? चार सौ। चार सौ रुपये तो आपको एक्स्ट्रा देने ही पड़ेंगे, साथ में आपको जितने आपने पैसे लिए वो दो साल बाद आपको उतने लौटाने पड़ेंगे। तो पाँच हज़ार तो ये हो गए, है ना, पाँच हज़ार तो ये हो गए जो आपको दो साल बाद लौटाने हैं, और चार सौ रुपये ये हो गए जो आपके ब्याज के बन रहे हैं। तो चार सौ जोड़ूंगा तो मैं कितने हो गए इसमें? चौपन सौ रुपये, ठीक है। तो अगर आप उस तरीके से करते तो गलत होता कि नहीं होता? देखिए आप इस तरीके से करते ना, मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ। आप यहाँ पर समय को क्या करते, दो साल लिख देते, लेकिन ये वास्तव में ये वर्ष नहीं होता है। समय जो ये दिया है ना, आप यहाँ समय की जगह क्या कर देते हो, दो साल दिया है तो दो साल लिख देते हैं सर, तीन साल दिया है तो तीन साल लिख देते हैं। वास्तव में ये साल नहीं लिखना होता है, ये लिखना होता है कि आपके कितनी बार ब्याज जुड़ा है, है ना, कितनी ब्याज जुड़ा है। जो, जो समय आपको दिया गया है, मान लीजिए दो साल दिया, तीन साल दिया, चार साल दिया, तो उस समय में आपके कितनी ब्याज जुड़ा है, कितनी बार ब्याज जुड़ा है, वो चीज़ आपको लिखनी पड़ती है। मान लीजिए अभी अपने देखा ही तो दो साल में कितनी बार ब्याज जुड़ा, चार बार, तो टी की जगह अपने को चार लिखना पड़ेगा। और पिछली बार देखा था हमने हर वर्ष, मतलब प्रत्येक वर्ष एक साल में एक बार एक्स्ट्रा ले रहा था दो दो परसेंट, तो आ, दो बार दो बार ब्याज जुड़ रहा था, तो टी बराबर कितना लिख रहे थे अपन, दो लिख रहे थे, ठीक है। तो इसका कंसेप्ट मैं आपको समझा दिया है, अब बताता हूँ कि किस प्रकार से आपको क्वेश्चंस करने हैं ना। मान लीजिए उसने लिया कोई भी राशि है पी, है ना, पी कोई भी राशि कितनी भी हो सकती है, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, कितनी भी हो सकती है, और आठ परसेंट की दर, ठीक है, आठ परसेंट की दर, इसको थोड़ा सा इधर लिख लेते हैं। कोई भी राशि पी है और आठ परसेंट की दर यानी आठ परसेंट एक्स्ट्रा ले रहा है, तो आठ परसेंट की वो क्या हो जाएगी, दर हो जाएगी तुम्हारी, है ना। मान लीजिए एक साल दर क्या होती है कि समय के हिसाब से जितना परसेंट लग रहा है वही दर होती है। जैसे एक साल में एक बार आपसे परसेंट लगा रहा है, इसका एक्स्ट्रा मांग रहा है, परसेंटेज लगा रहा है, तो वो क्या हो जाएगी, पर ईयर यानी एनुअली इनकम हो जाएगी, एनुअली आपके रेट हो जाएगी, यानी वार्षिक ब्याज दर हो जाएगी, ठीक है। और मान लीजिए वो सिक्स मंथ का लगा रहा है तो वो हो जाएगी आपकी सिक्स माही यानी सेमी एनुअल, है ना, ठीक है। तो मान लीजिए टी उसने दिया आपको दो साल यानी दो वर्ष, है ना, टी नहीं, मान लीजिए ये दो साल है ना, टी नहीं होगा। अब मान लीजिए उसने बोल दिया कि भाई वार्षिक ब्याज दर, ये जो ब्याज लगा रहा है ये क्या है, वार्षिक ब्याज दर। तो आप टी is equal to कितना रखोगे उस सूत्र में जो अभी बताया था मैंने, simple interest is equal to मूलधन। तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला कैसा है वो भी बता देता हूँ, है ना। आपने क्या किया था, पाँच हज़ार जो टोटल रुपए थे यानी कि पी जो आपने उधार लिए थे उसका दो परसेंट उसने एक्स्ट्रा लगाया था, यानी कि दो परसेंट आपने रखा, तो दो परसेंट को मैं क्या लिख सकता हूँ, दो पॉइंट हंड्रेड, है ना। और टाइम जो कितनी बार ब्याज लग रहा था दो साल में उस पर टी, मान लीजिए टी फर्स्ट बार में तो दो, दो बार लगा था, दूसरी बार में मैंने सिक्स माह ही बताया, सिक्स महीने का बताया था तो उस पर चार लगा था, टी लगा था। तो ये क्या हो गया, ये तो हो गया आपका मूलधन, ये हो गया आपकी दर, ये हो गया आपका समय, ये हो गया आपका बटा सौ। तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या हो गया, मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ, ठीक है। लेकिन ये समय आपको ज़रूरी नहीं है कि वर्ष में ही लिखना पड़ेगा, अभी यहाँ समझाता हूँ कि कैसे लिखना पड़ेगा समय, है ना, बता भी दिया है लेकिन फिर एक बार और समझा देता हूँ, है ना। देखिए वार्षिक वार्षिक ब्याज दर की है तो आपको दो वर्ष को कितना लिखना पड़ेगा, यानी कि वार्षिक ब्याज दर मतलब एक वर्ष में एक बार ब्याज लग रहा है इस राशि पे, ठीक है। तो एक वर्ष में एक बार लग रहा है, दो साल में कितनी बार लगेगा, दो बार, तो टी is equal to मैं दो लिखूंगा। लेकिन मान लीजिए वो बोलता ये वार्षिक ब्याज दर मतलब एनुअल है भाई, है ना, इंग्लिश मीडियम वाले है ना, एनुअल रेट, ठीक है। और मान लीजिए वो बोलता कि अर्धवार्षिक, अर्धवार्षिक मतलब क्या हो गया, सिक्स माह का अर्धवार्षिक। ये रेट क्या लगा रहा है वो अर्धवार्षिक, यानी हर छः महीने में आपके ब्याज लगा रहा है, हर छः महीने में आपसे आठ परसेंट एक्स्ट्रा ले रहा है इसका, तो अर्धवार्षिक यानी सेमी एनुअल, ठीक है, सेमी एनुअल रेट। तो टी is equal to कितना लोगे आप दो साल में, अर्धवार्षिक यानी दो साल में कितनी बार छः महीने आ रहे हैं, चार बार आ रहे हैं, तो टी is equal to चार रखोगे, ठीक है। और मान लीजिए वो रख देता आपको, वो बोल देता कि त्रैमासिक, त्रैमासिक है ना, त्रैमासिक यानी क्वार्टरली, क्वार्टरली रेट, त्रैमासिक दर है, ये दर है, ठीक है। तो टी is equal to आप कितना लिखते हैं इसमें, देखिए दो साल में कितनी बार तीन महीने आ रहे हैं, एक साल में तो तीन महीने कितनी बार हो गए, तीन महीने, छः महीने, नौ महीने और बारह महीने, यानी एक साल में कितनी बार हो गए, चार बार। तो दो साल में कितनी बार हो गए तीन महीने, आठ बार। टी is equal to आप कितने लिख दोगे, आठ, ठीक है। और मान लीजिए वो बोलता मंथली, मंथली यानी मासिक ब्याज दर, मंथली रेट यानी मासिक ब्याज दर, ये जो दर दी है उसने मंथली देता, टी is equal to कितना लिखते हो आप, एक महीना बारह मतलब दो साल में कितने महीने आएंगे, चौबीस महीने आएंगे। तो आप टी इक्वल टू कितना लिख दोगे, चौबीस, क्योंकि हर महीने पे आपका ब्याज लग रहा है तो दो साल में चौबीस महीने होते हैं तो चौबीस बार ब्याज आपका लगेगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आई, आ गई है, ठीक है। तो अभी मैं आपको समझाता हूँ एक और चीज़। देखिए ये तो आपने क्या कर लिया, ब्याज निकाल लिया, ठीक है। तो ब्याज अभी टोटल राशि मैंने निकाली थी कि भाई टोटल आपको दो साल में इतने देने पड़ेंगे, ब्याज को जितने रुपए आपने लिए हैं ब्याज में उनको जोड़ना पड़ेगा। तो क्या होता है कि जो टोटल अमाउंट होता है वो क्या होता है, टोटल अमाउंट यानी मिश्रधन, हिंदी में मिश्रधन है ना। इंग्लिश के भी वर्ड में कुछ ले रहा हूँ क्योंकि इंग्लिश मीडियम भी वाले भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मिश्रधन, मिश्रधन क्या होता है, ब्याज अपना आया है वो प्लस मूलधन, मूलधन मतलब प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट, ठीक है, प्रिंसिपल अमाउंट, मूलधन मतलब प्रिंसिपल अमाउंट, ब्याज मतलब रेट। अब जब तक आपको ब्याज ब्याज बोलेगा आपको सरल ब्याज ही समझना है। चक्रवृद्धि ब्याज मैं अगले वीडियो में पढ़ाऊंगा चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, ठीक है। इस वीडियो में अपन सरल ब्याज ही पढ़ेंगे और उससे संबंधित क्वेश्चंस करेंगे। तो ये हो गया आपका मिश्रधन, है ना। मिश्रधन कैसे निकाला था अपन ने, जितने मतलब ब्याज तो पहले निकाल लिया था अपन ने, अभी निकाला था मैंने थोड़ी देर पहले, है ना। और मूलधन जो आपने पाँच हज़ार रुपये उधार लिए थे वो तो आपको देना ही है, और उसके अलावा भी ब्याज आपको देना है, वो क्या हो जाता है आपका मिश्रधन हो जाता है ना। और मान लीजिए आपको पूछ लेता है कि भाई मूल ऐसा मिश्रधन दे देता और आपको ब्याज दे देता, या फिर मिश्रधन दे देता और रेट दे देता और आपको निकालना रहता मूलधन, तो आप क्या करते वैसे निकाल के उसमें सूत्र में मान रख देते, आपका मूलधन आ जाता, ठीक है। अब एक क्वेश्चन में करके बताता हूँ आपको इससे संबंधित, है ना। अभी क्वेश्चन करेंगे अपन तीन चार अच्छे से, तो आपको अच्छे से और समझ में आ जाएगा कि कोई राशि है, छः हज़ार रुपये की राशि है, छः हज़ार रुपये की राशि है, उस पर पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज दर, वार्षिक ब्याज दर कितनी है, पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से चार चार साल का मिश्रधन, मिश्रधन नहीं टोटल अमाउंट, ठीक है, टोटल अमाउंट है ना, टोटल अमाउंट। और ये क्या है, annual income rate, annual एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, ये क्या है एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये क्या है आपका टोटल अमाउंट। ये क्या करना है आपको, टोटल अमाउंट ज्ञात करना है ना। तो कैसे ज्ञात करोगे, देखो रखिए, अब पहले तो इसका ब्याज निकालिए। टोटल अमाउंट कैसे निकालते हैं, ब्याज प्लस मूलधन। तो मूलधन तो आपके पास है, मूलधन तो अपने पास कितना है, छः हज़ार है, है ना, प्लस ब्याज, ब्याज अपने को निकालना पड़ेगा। ब्याज कैसे निकालेंगे, मूलधन, मूलधन इंटू दर, दर कितनी है पाँच, वार्षिक ब्याज दर की है, तो समय को किस प्रकार से लिखेंगे, तो वार्षिक ब्याज दर मतलब एक साल में आपके एक ब्याज, एक बार ब्याज लग रहा है, तो चार साल में कितनी बार ब्याज लगेगा, चार बार, चार रखा, पाँच परसेंट है तो पाँच परसेंट को क्या किस प्रकार से लिखता हूँ, फिर नीचे हंड्रेड लिखना पड़ेगा, तो काटिए, कट गया है ना। ये कितनी बार गया, बीस, बीस को अपन ने साठ से गुणा किया तो कितना है अपने पास, बारह सौ रुपये, ठीक है। कैलकुलेशन सही की ना, एक बार देख लीजिए आप, चार पंजे बीस, छः दूनी बारह और दो जीरो, ठीक है, सही है ना। तो बारह सौ रुपये आपके ब्याज आ गया, ठीक है। अब मिश्र धन निकालना है, यानी टोटल अमाउंट निकालना है, तो कैसे निकालोगे, ये छः हज़ार रुपये तो आपको देने ही हैं, इसके अलावा बारह सौ रुपये भी आपको देने हैं, तो टोटल अमाउंट यानी मिश्र धन कितना हो जाएगा आपका, सात हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। आई बात समझ में, बिल्कुल सर आई। अब करते हैं ये वाला क्वेश्चन है ना, जो मैंने आपको दे रखा है बोर्ड पे। देखिए क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ ना, उस क्वेश्चन को एक कंसेप्ट को आपको क्या करना है, कंसेप्ट मैंने अच्छे से समझा दिया है ना, और क्वेश्चंस भी मैं तीन चार कराऊंगा आपको अच्छे से कंसेप्ट पे आधारित। उसके बाद आपको क्या करना है, जो मैंने बुक बता रखी है उसमें से आपको क्वेश्चन सोल्व करने हैं। क्वेश्चन आप सोल्व नहीं करोगे तो आपको कुछ नहीं होगा, कुछ समझ में नहीं आएगा ना। क्वेश्चन जितने ज़्यादा सोल्व करोगे मैथमेटिक्स उतनी परफेक्ट होती जाती है आपकी, है ना। और कैलकुलेशन आप आसानी से करोगे, उंगलियों पे आप क्वेश्चन करोगे ये वाले। देखिए पंद्रह सौ रुपये की राशि पर तीन वर्ष में प्राप्त ब्याज चौपन सौ रुपये हैं, तो वार्षिक ब्याज दर ज्ञात कीजिए, वार्षिक एनुअल ज्ञात करना है ना। If the interest received on amount of fifteen thousand in three year is five thousand forty hundred rupee, तो एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको क्या करनी है, फाइंड करनी है, ठीक है। कैसे करोगे, देखिए क्या होता है, मूलधन अपना कितना दिया है इसने, पंद्रह हज़ार रुपये, और क्या करना है अपने को, दर, दर देनी रखी है इसमें, दर अपने को ज्ञात करनी है, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट अपने को ज्ञात करनी है ना। और क्या दे रखा है, वार्षिक ब्याज दर है ना, वार्षिक ब्याज दर से तीन वर्ष में है ना। वार्षिक ब्याज दर मतलब एक वर्ष में एक बार ब्याज लग रहा है, तीन वर्ष में कितनी बार ब्याज लगेगा, तीन बार, तीन वर्ष दिया है तीन बार ब्याज लगेगा, ठीक है। ये हो गया। अब ये जो अपन रेट ऑफ इंटरेस्ट लेते हैं परसेंटेज में लेते हैं, तो आर अपॉन हंड्रेड यानी इसके ऊपर इसके नीचे हंड्रेड लग जाएगा, ठीक है। ये क्या हो गया अपना ये क्या हो गया अपना ब्याज का ब्याज हो गया, इसके ऊपर ब्याज हो गया, जो कितना दिया है इसने चौपन सौ रुपये। तो इसके सामने क्या लिख देंगे हम, चौपन सौ, ठीक है। जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता है वैसे वैसे वैल्यू पुट करते जाइए। और अपने को क्या ज्ञात करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी आर का मान ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए दो जीरो से दो जीरो को काट दीजिए पहले से, ठीक है। अब ये आर है, इसके गुणा में तीन है और गुणा में डेढ़ सौ है ना, तो इन दोनों को गुणा है तो इधर ले जाऊंगा तो ये किस में जाएंगे, भाग में जाएंगे। तो आर is equal to चौपन सौ अपॉन डेढ़ सौ इंटू तीन, ठीक है। अब काटिए, एक जीरो से एक जीरो कट गया है ना। इसके अलावा क्या कटा, देखिए तीन एकम तीन, तीन आठों चौबीस है ना, तीन एकम तीन, तीन आठों चौबीस, यानी ये कितनी बार कटा, एक सौ अस्सी बार कट गया तीन से। अब नीचे क्या बचा, नीचे पंद्रह बचा है ना, पंद्रह को भी काट लीजिए, पंद्रह एकम पंद्रह है ना, पंद्रह एकम पंद्रह क्या बचा, तीन बचा, जीरो रखा, पंद्रह पंद्रह दूनी तीस, यानी कि अपनी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितनी आ गई, बारह percent. Are is equal to कितना आ गया अपने, बारह परसेंट, ठीक है, ठीक है। चलो दो तीन क्वेश्चन और अपन लेते हैं, मैं लिखता हूँ है ना। देखो क्वेश्चन क्या है, बारह हज़ार रुपये पर सात परसेंट की त्रैमासिक ब्याज दर से तीन साल का मिश्रधन ज्ञात कर। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, समझना है कि वो क्या पूछ रहा है, उसने क्या दिया है। देखिए एक बार फिर पढ़िए, बारह हज़ार रुपये पर सात परसेंट की त्रैमासिक ब्याज दर से तीन साल का मिश्रधन, त्रैमासिक ब्याज दर है ना, इंग्लिश में बोले तो प्रिंसिपल अमाउंट कितना दिया है, twelve thousand rupees, quarterly interest rate है कितनी, सात परसेंट, कितने साल के लिए, फॉर थ्री इयर्स के लिए। क्या ज्ञात करना है आपको, टोटल अमाउंट ज्ञात करना है, ठीक है। टोटल अमाउंट क्या करना है, फाइंड करना है, ओके। टोटल अमाउंट फाइंड करना है यानी मिश्रधन ज्ञात करना है। अब कैसे करोगे, अभी मैंने बताया था आपको कि त्रैमासिक का कैसे निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो अपने को मिश्रधन निकालना है, तो क्या क्या चीज़ ज़रूरी है, एक तो अपनी मूलधन ज़रूरी है, मूलधन तो अपने पास है, ठीक है, है। और एक क्या ज़रूरी है, ब्याज ज़रूरी है। ब्याज अपने पास नहीं है तो निकालना पड़ेगा। कैसे निकालूंगा ब्याज, ब्याज कैसे निकालूंगा, मूलधन कितना है अपने पास, बारह हज़ार मूलधन इंटू रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी दर कितनी है, सात परसेंट, यानी साठ बटा सौ है ना, इंटू अब समय तीन साल का दिया है, लेकिन टी की जगह पर मैं क्या रखूँगा, हाँ समय की जगह पर क्या रखूँगा मैं, ब्याज इसने क्या दी है, त्रैमासिक यानी क्वार्टरली दी है। तो मतलब हर तीन साल में बारह हज़ार रुपये पर, मतलब तीन साल में नहीं, तीन साल तक उसने लिया है, हर तीन महीने में बारह हज़ार रुपये पर सात परसेंट एक्स्ट्रा लगते हैं, है ना। तो ब्याज कब जुड़ रहा है, हर तीन महीने में जुड़ रहा है, हर तीन महीने में जुड़ रहा है। तो तीन साल में कितनी बार तीन महीने आएंगे, एक साल में देखें तो सर तीन महीने, छः महीने, नौ महीने और बारह महीने। एक साल में कितने महीने थे, बारह महीने। तो बारह महीने में तीन महीने कितनी बार आए, चार बार आए, ठीक है। यानी एक साल में बारह महीने, एक साल में तीन महीने चार बार आए। तीन साल में कितनी बार आएंगे, तो तीन साल में तीन महीने बारह बार आएंगे, ठीक है। तो टी की जगह पर मैं क्या लिख दूंगा, बारह लिख दूंगा। आई बात समझ में आई। अब क्या करूँगा, दो जीरो से दो जीरो को मैंने काट दिया, ठीक है। अब क्या करना है, इनको गुणा कीजिए, गुणा कीजिए ना, एक सौ चौवालीस सात से गुणा किया मैंने आठ, तीस की ऊपर हासिल की तीन, ये हो गया मेरा दस, और यहाँ से कितनी जीरो बच रही, एक जीरो बच रही, यानी कि दस हज़ार अस्सी रुपये। दस हज़ार अस्सी रुपये मेरा क्या आ गया, मेरा सिंपल इंटरेस्ट आ गया, ठीक है। दस हज़ार रुपये क्या आ गया, सिंपल इंटरेस्ट आ गया। सिंपल इंटरेस्ट अपने पास आ गया, प्रिंसिपल अमाउंट यानी मूलधन अपने पास है, तो अपन मिश्रधन यानी टोटल अमाउंट कैसे निकालेंगे, मिश्रधन यानी टोटल अमाउंट, टोटल अमाउंट कैसे निकालेंगे, सिंपल इंटरेस्ट प्लस मूलधन यानी सरल ब्याज प्लस मूलधन। सरल ब्याज कितना आया, दस हज़ार अस्सी रुपये, ठीक है, और बारह हज़ार रुपये अपना वो है, तो क्या हो जाएगा अपने पास बाईस हज़ार अस्सी रुपये अपना आंसर हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ूंगा तो देखिए कैलकुलेशन तो आपके लिए तभी इजी होगी जब आप क्या करोगे, बीस तक के स्क्वायर याद या मतलब बीस तक के स्क्वायर याद करने हैं और दस तक के आपको क्यूब याद करने हैं और उनके रूट याद कर दे दोनों। मैंने कैसे किया था, बारह को बारह से गुणा कर लेता, मेरे को पता है कि बारह का स्क्वायर करूँगा तो मेरे पास एक सौ चौवालीस आएंगे। उसके बाद सात या एक जीरो मैंने छोड़ दिया, ठीक है, सात से गुणा किया, उसके बाद एक जीरो मेरा बचा तो मैंने यहाँ लगा दिया। इजी है, है ना। जितने क्वेश्चन ज़्यादा करोगे गणित के उतनी आपकी mathematics अच्छी होगी, कैलकुलेशन अच्छी होगी। तो ये थे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कंसेप्ट। कंसेप्ट मैंने समझा दिया है इस तरीके से। अब आपको कोई भी क्वेश्चन आओ आप आसानी से कर लोगे, है ना। इसके अलावा अगर मान लो, मान लो कि वो आपको ये टोटल अमाउंट दे देता और रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ देता तो कैसे करते, है ना। तो फॉर्मूला लगाना है आपको, फॉर्मूला यही लगाना है जो मैंने अभी बताया था सिंपल इंटरेस्ट का, है ना।
इंटू टी बटा सौ। लेकिन टी की जगह आपको क्या रखना है वो ध्यान रखना है कि वो इंटरेस्ट किस हिसाब से पूछ रहा है, है ना। तो आर की वैल्यू ज्ञात करनी रहेगी तो आप सिंपल इंटरेस्ट आया इसको यहाँ रख दोगे, सिंपल इंटरेस्ट दिया होगा मान लीजिए तो यहाँ रख दोगे, है ना, मूलधन यानी प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ रख दोगे। टाइम आपको मैंने बताया कि कैसे निकालना है, जैसे ब्याज दर तीन मासिक है, अर्धमासिक है, या यानी कि क्वार्टरली है, सेमी एनुअल है या फिर मंथली है, तो उस हिसाब से आपको टी की वैल्यू निकालनी है और नीचे हंड्रेड करना है। उसके बाद आर की वैल्यू आपको निकालनी है, तो ये सभी वैल्यू को आप इधर ले जाइए, आर की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी, है ना। तोड़ मरोड़ के कैसे भी करके आपके सामने क्वेश्चंस वो ला सकता है। कंसेप्ट मैंने अच्छे से समझा दिया है, इसी कंसेप्ट पे आपको क्वेश्चंस करने हैं और मैंने जो बुक बताई थी उनमें से आपको प्रैक्टिस करनी है। तो फ्रेंड्स अच्छे से तैयारी कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो मैंने अच्छे से समझाया है, आपको अच्छा लगा ही होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। इसके जो तीन चार कंसेप्ट और बच रहे हैं वो कंसेप्ट मैं अगले वीडियो में आपको करवा दूंगा।